नमस्कार किसान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Agrotech and review में। किसान साथियों, आज का विषय जानना प्रीत नौ सौ सत्तासी कंबाइन Multicrop Harvester के बारे में, क्या क्या इसमें विशेषताएं जोड़ी गई है 2020 में। तो अंत तक वीडियो देखते रहिए एवं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि किसानी संबंधित सूचनाओं से मैं आपको अवगत करा सकूं। किसान साथियों, पहले मैं आपको इसकी बेसिक जानकारियाँ बता देता हूँ जो कि कंपनी बताती है। उसके बाद हम हर एक चीज़ पर नज़र डाल के उसकी विशेषताएं जानेंगे जो कि इस वर्ष 2020 में जोड़ी गई। किसान साथियों, अगर इंजन की बात करूं तो इसमें 101 हार्स पावर का इंजन गया है जो कि 2200 रेटेड आरपीएम के साथ आता है। साथ ही 6 सिलेंडर का इसका इंजन है और ड्राई टाइप के एयर क्लीनर इसमें दिए गए हैं और वाटर कूल्ड कूलिंग सिस्टम इसमें आता है। अगर बात कर लें इसके क्लच टाइप की तो इसमें सिंगल और हैवी ड्यूटी ड्राई टाइप के क्लच भी आते हैं। वहीं किसान साथियों, बात करूँ इसके ट्रांसमिशन की तो इसमें 5 गियर ट्रांसमिशन है जिसमें 4 फॉरवर्ड गियर दिए गए हैं और एक रिवर्स गियर दिया गया है। किसान साथियों, ये थी इंजन की बेसिक जानकारी। अब हम हर चीज़ पे नज़र डाल के देख लेते हैं कि क्या स्पेसिफिकेशन इसमें ऐड किए गए हैं और किस प्रकार इसको 2020 का best combine harvester बनाया गया है। बात कर ले अगर इसके लीवरों और गियरों की तो किसान साथियों, इस बार इसमें सिंगल शिफ्ट गियर दिया गया है, यानी कि जो गियर था वो सिंगल लीवर पे काम करेगा जिसमें 4 फॉरवर्ड प्लस एक रिवर्स गियर है। बाकी सारे लीवर पुराने स्टाइल में ही दिए गए हैं। किसान साथियों, अगर वहीं मैं बात करूं ब्रेक की तो इस बार इसमें इंडिविजुअल ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है जिससे कि आप इसको कम से कम जगह में घुमा सकते हैं। उसी के साथ अगर हम बात कर लेते हैं फ्यूल टैंक की तो इसमें 365 लीटर का बड़ा फ्यूल टैंक दिया गया है जिसको अगर आप एक बार फुल कर लें तो बार-बार आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसी के साथ जैसे कि आप देख रहे हैं ये केबल, ये एक मीटर की केबल है किसान साथियों, जिसकी मदद से आप आपकी थ्रेसर का आरपीएम मीटर की मदद से पता कर सकते हैं। वही बात करूँ अगर मैं डेक्शन की तो पिछले हार्वेस्टरों के मुताबिक इस बार डेक्शन का साइज़ बड़ा कर दिया है। पहले टूट फूट काफ़ी ज़्यादा होती थी, साइज़ बड़ा करने से इसमें टूट फूट की संभावनाएं काफ़ी कम हो जाती हैं। उसी के साथ आप देख रहे हैं इस स्टीयरिंग पंप की प्लेट को, जो कि पुराने प्रीत के हार्वेस्टर में काफ़ी टूटती थी, इसको अब चेंज कर दिया गया है, साथ ही इसको हेवी बना दिया गया है जिससे कि टूट फूट कम हो। उसी के साथ अगर मैं बात करूं स्ट्रॉ वॉकर की तो स्ट्रॉ वॉकर की लंबाई में 1 फीट का इजाफा कर दिया गया है, जिससे फ़ायदा किसान साथियों ये है कि जो हमारे फसल के अवशेषों के साथ फसल के दाने और अनाज गिरता था उसके गिरने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। उसी प्रकार कचरा भी इजीली बाहर आ जाता है। साथ आप देखेंगे इसकी टेल में लाइट फिक्स कर दिया गया है जो कि कोई हार्वेस्टर नहीं देता।
इसके ऑगर की बात कर लें तो इसके ऑगर का बेस स्टेनलेस स्टील से बना है, जो कि इसे जंग से बचाता है। साथ ही इसकी लंबाई की बात करें तो चौदह फीट का ऑगर इसमें इस बार दिया गया है, जिसमें कि संतावन ब्लेड आती हैं और अट्ठाईस गार्ड आते हैं। इसके रील की स्पीड की बात करूं तो 20 से लेके 55 आरपीएम तक ये ऑपरेट हो सकती है। उसी के साथ अगर मैं बात करूं रील के डायमीटर की तो 915 mm का रील डायमीटर इसका होता है। साथ बाकी हार्वेस्टरों की तरह इसमें दो थ्रेसर दी गई है, एक रश बार थ्रेसर और एक स्पाइक टूथ थ्रेसर। एक बात अच्छी किसान साथियों, काफ़ी अच्छे सेफ्टी मेजर्स इस हार्वेस्टर में लिए गए हैं। हर बेरिंग चेन के ऊपर आपको सेफ्टी कवर्स मिल जाएंगे। बात करूँ अगर मैं स्टार हांडी और गियर हांडी जिसे हम कहते हैं, तो किसान साथियों इनका साइज़ काफ़ी बड़ा कर दिया गया है, जिससे कि इन पर लोड काफ़ी कम पड़ता है और साइज़ में बड़ा होने के कारण, लोड कम होने के कारण इनको बार बार सर्विस करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। बात करूँ अगर मैं इसके एलिवेटर्स की तो इसमें स्टेनलेस स्टील का इस्तेमाल किया गया है, जो कि इसे जंग से बचाते हैं, साथ ही लंबी सर्विस देते हैं। वहीं अगर इसके बेयरिंग की बात करूँ तो बेयरिंग में यूसीएफ बेयरिंग का इस्तेमाल किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और काफ़ी लंबी सर्विस ये भी देते हैं। उसी के साथ एक अच्छी बात के साथ साथियों कि इसके एलिवेटर्स की ओपनिंग काफ़ी ईजी है, जिसकी मदद से आप इसको काफ़ी अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। अगर आपके एलिवेटर्स चोक हो जाए या फिर मिट्टी फंस जाए तो आपको पूरी की पूरी एलिवेटर खोल के चेन निकालने की आवश्यकता नहीं होती। हम इसके इंजन की बात कर लें तो इंजन में पहले ओवरव्यू देखेंगे कि आप एयर क्लीनर का साइज़ काफ़ी बड़ा कर दिया गया है, साथ ही जो साइलेंसर है उसके साइज़ को भी बड़ा कर दिया गया जिससे कि एयर की पासिंग ईजी हो जाए। इसके साथ किसान साथियों इसका 101 हार्स पावर का बड़ा इंजन है, जिसमें छः सिलेंडर और ड्राई टाइप के एयर क्लीनर आते हैं। किसान साथियों इसकी इंजन कूलिंग के लिए जो रोटेटिंग सीव है उसका साइज़ भी बड़ा कर दिया गया है, जिससे इसकी कूलिंग ईजी हो जाए। आप जैसे देख पा रहे हैं किसान साथियों इसमें ये दो वॉल दिए गए हैं, ये एक वॉल डीजल को नापने के लिए है, वहीं ये दूसरा वॉल डीजल को डालने के लिए है। वहीं किसान साथियों इसमें टर्बो इंजन दिया गया है, जो कि अशोक लीलैंड कंपनी का आता है। साथ किसान साथियों आप देखेंगे कि इस हार्वेस्टर के टैंक को आप ऊपर से ओपन कर सकते हैं, जिससे कि अगर कोई टूट फूट हो जाए या टैंक चोक हो जाए तो आप इजीली रिपेयर कर सकते हैं या फिर साफ़ कर सकते हैं। वहीं किसान साथियों इसका टैंक जो कि पहले 18 क्विंटल का आता था उसे बढ़ाकर अब इनने 20 क्विंटल का कर दिया है। बात करूँ अगर मैं इसके हेडलैम्प्स की तो काफ़ी खूबसूरत और अच्छी क्वालिटी के हेडलैम्प्स इसमें ऐड किए गए हैं, जो कि लॉन्ग डिस्टेंस फोकस लाइट के साथ आते हैं। वहीं अगर मैं इसके स्ट्रक्चर की बात करूं तो इसको हैवी ड्यूटी बना दिया गया है, जिससे कि हार्वेस्टर को हल्के फुल्के झटकों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके साथ अगर मैं बात करूं इसके ब्रेकिंग सिस्टम की तो किसान साथियों इसमें ऑयल इमर डिस्क ब्रेक दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पुराने हार्वेस्टरों में ब्रेकिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती थी। वहीं आप देखेंगे कि इसमें शील्ड के साइज़ों को भी बढ़ा दिया है ताकि किसी भी दुर्घटना से बचा जा सके। साथ ही इसमें पेंट की क्वालिटी को भी इम्प्रूव किया है, क्योंकि पुराने प्रीत के हार्वेस्टरों में काफ़ी जल्दी पेंट उड़ जाया करता था और हार्वेस्टर काफ़ी पुराने दिखने लगते थे।
वही बात करूँ अगर मैं इसके सीव एरिया की तो किसान साथियों इसके सीव एरिया को काफ़ी लंबा और चौड़ा कर दिया गया है, जिससे कि दानों की सफाई जो कि पहले ठीक ठाक होती थी वो और अच्छे से हो पाएगी। बात करूँ अगर मैं इसके ड्राइवर प्लेटफॉर्म की तो किसान साथियों काफ़ी कंफर्टेबल कर दिया गया है। आप इसकी सीट को एडजस्ट कर सकते हैं, साथ ही सिंगल शिफ्ट गियर है जो कि काफ़ी ईजी हो जाता है चलाने में। वहीं स्टीयरिंग की बात करूँ तो हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग दिया गया है जो कि काफ़ी ईजिली मूव होता है। वहीं इसकी छत की बात करूँ कैनोपी की तो उसके साइज़ को भी बढ़ा दिया गया है जो कि हवा पानी से काफ़ी अच्छे से बचाव देता है। किसान साथियों बात करूँ अगर इसकी कीमत की तो 23 लाख रुपए की कीमत इसकी 2020 में रखी गई है। किसान साथियों प्रीत नौ सौ सत्तासी I S O certified है और इंडियाज़ नंबर वन हार्वेस्टर इसे क्लेम करते हैं। बाकी यही थी इस वीडियो में सूचना, तो अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर लौटूंगा ऐसी जानकारी ऐसी सूचना के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए किसान साथियों। जय हिंद, जय भारत।